तो आज हम आपके लेके आए हैं प्रोटीन रिच दो तरह के परांठे। अब ये किस चीज़ से बने हैं, कैसे बने हैं, इसके लिए आपको देखनी पड़ेगी पूरी वीडियो। तो वीडियो को पूरा देखिए, चलिए चलते हैं इसको बनाने।
तो इसके लिए हमने ले लिया यहाँ गेहूँ का आटा, जो नॉर्मल रोटी बनाते हैं हम घर में, वो वाला आटा। उसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच नमक और थोड़ा सा डालेंगे इसमें तेल। तेल डालने से क्या होता है कि जो डो बनता है ना आटे का, बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार होता है और बहुत ही बढ़िया रोटियाँ बनकर तैयार होती हैं। आप चाहे रोटी बनाएं चाहे parantha, बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होते हैं। और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका सॉफ्ट सा डो बनाकर रेडी कर लेते हैं। तो ये देखिए सब कुछ मिक्स हो चुका है। तो अभी हम इसमें पानी डालकर इसका डो बनाकर हमने कर लिया रेडी। ये देख सकते हैं कितना सॉफ्ट डो है। इसको हम करते हैं अभी साइड पे और इसकी स्टफिंग बनाकर रेडी कर लेते हैं। स्टफिंग बनाने के लिए हमने लिए ये सोया चंक। अगर आपके पास पिसी हुई सोया चंक है तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हमने जो मोटी वाली सोया चंक होती है, ये देख सकते हैं आप, मैं आपको दिखाती हूँ इसका जो डब्बा है, जो मोटे वाले सोया बड़ी होती है ये वाली। तो ये हमने क्या किया, पन्नी में डालकर उसको हमने बेलन से कूट लिया, उसका दरदरा सा हमने ये बना लिया इसका पाउडर। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको करेंगे बॉईल। हम दो मिनट के लिए गर्म पानी में डालकर इसको रख देते हैं। तो फिर हम इसको बॉईल कर लेंगे, निकाल लेंगे, स्क्वीज़ कर देंगे इसका पानी सारा,
मम्मा, इसको बॉईल करना क्या ज़रूरी है?
क्योंकि ये सॉफ्ट हो जाएंगी बॉईल करने से। तो ये देखिए हमने सारा पानी इसका अच्छी तरह से स्क्वीज़ कर लिया, निचोड़ लिया और एकदम सूखा सूखा से ये दिख रहा आपको। तो अभी हम यहाँ इसको लगाएंगे तड़का। तो दो चम्मच हमने तेल गर्म किया, उसमें हमने डाला जीरा और अभी हम डालेंगे इसमें एक मीडियम साइज़ का बिल्कुल बारीक चॉप किया हुआ प्याज। प्याज को अच्छी तरह से भूनेंगे। अदरक लहसुन का, अदरक लहसुन और हरी मिर्च हमने डालकर इसको भी अच्छी तरह से पका लेना है। तो ये देखिए हम इसमें ज़्यादा मसाले यूज़ नहीं करेंगे, healthy टाइप से बना रहे हैं तो healthy ही बनाएंगे। तो नमक डाल दिया, ये हल्दी डाल दी हमने। नमक हमने आटे में भी डाला था तो थोड़ा देख कर ही डालना और गर्म मसाला डाला। बस इतने ही मसालों का हम यूज़ करेंगे। आप चाहे तो इसमें अमचूर का पाउडर भी डाल सकते हैं, चाट मसाला भी डाल सकते हैं, लेकिन चाट मसाला तड़के में नहीं डालना है। तो ये हमने इसमें डाल दी सोया चंक जो हमने बॉईल करके रखी हुई थी। इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है हमने और दो मिनट के लिए पकाना है। तो ये पक चुका, अभी हम डालेंगे इसमें हरा धनिया और इस स्टफिंग को कर लेंगे थोड़ा सा ठंडा और बनाएंगे इसके परांठे। तो यहाँ हमने ले लिया पेड़ा, नॉर्मल रोटी से हमने थोड़ा सा मोटा पेड़ा लिया। तो इसको हम हाथ से पहले दबाएंगे सूखा आटा लगाकर। इसकी एक चकली सी बनाकर हमने रेडी करनी है। तो बस ये बनकर हो चुके हैं रेडी। अब हम डालेंगे इसमें स्टफिंग। स्टफिंग आप कम ज़्यादा जितनी भी आपकी चॉइस है डाल सकते हैं, लेकिन इतनी स्टफिंग डालनी है कि parantha जो हमारा फटे ना। तो अभी हम क्या क्या करेंगे, जैसे हम आलू का parantha बनाते हैं ना, सेम वैसे ही इसको हमने रोल कर लेना, बना लेना है।
गाइस, हमने और भी बहुत से परांठे बनाए हैं जिसका लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। जाइए देखिए और हमें कमेंट कीजिए कि आपको कैसे लगे वो परांठे।
तो बस ऐसे ही इसका रोल करके पेड़ा हमने बना लेना और इसको सूखा आटा लगाकर पहले तो हाथ से दबाना और इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेना, फिर एकदम ढीले हाथ से इसको हमने बेलना है। इसको एकदम से ज़ोर लगा कर नहीं बेलना, नहीं तो फट जाते हैं ये परांठे। तो ये देख सकते हैं कुछ इतनी थिकनेस रखी है हमने परांठे की, ज़्यादा ना तो मोटा ना ही पतला। इधर हमने तवा गर्म कर लिया, उस पर हमने लगाया घी। आप ऑयल या बटर भी लगा सकते हैं। तो parantha रख देते हैं ऊपर और इसको सेक लेते हैं और इसके ऊपर भी हम लगा देंगे घी और इसको हम पलट लेते हैं। उल्टाते पुलटाते हुए हमने ये parantha सेक लेना है। नॉर्मल जैसे हम आलू का parantha बनाते हैं बस वैसे ही बहुत ही healthy परांठे बनकर ये रेडी होते हैं। I am sure आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपके बच्चे बहुत ज़्यादा खुश होकर खा लेंगे। बहुत ही healthy परांठे लीजिए गाइस, हमने बनाकर सर्व कर लिया और सारे हम ऐसे ही बनाकर रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए हमने इसको दही के साथ सर्व किया। दही के साथ ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आप एक, एक बार बनाकर ट्राई ज़रूर कीजिएगा।
चलिए चलते हैं दूसरे परांठे की तरफ। तो ये उसकी फिलिंग बनाएंगे हम।
तो तो उसके लिए हमने ये जो भुने हुए चने होते हैं उसको हमने अच्छी तरह से मिक्सी में डालकर जार में उसके तो इसको पाउडर फॉर्म में ले आए हैं। और अभी हम डालेंगे इसमें दो बड़े चम्मच भर के प्याज, बिल्कुल बारीक चॉप किया हुआ हमने इसमें प्याज डालना और हरा धनिया भी हमने डाल दिया। नमक डाल देंगे इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग। नमक हमने आटे में भी डाला था तो थोड़ा देख कर ही डालना है। तभी हम डालेंगे इसमें गरम मसाला आधी छोटी चम्मच। बस इसमें हमने ज़्यादा मसाले नहीं डालने हैं। हरी मिर्च डाल देंगे, अगर आपके बच्चे कम पसंद करते हैं तो आप कम डाल सकते हैं। यहाँ मैंने दो हरी मिर्च डाली हैं। अभी सारे मसालों को हमने कोई मसाला नहीं डाला तो सारे मसालों का एक मसाला डालेंगे यहाँ मैगी मसाला, क्योंकि ऐसे तो ये बच्चे खाएंगे नहीं। अगर हम मैगी मसाला डालेंगे तो बच्चे बहुत खुश होकर खा लेंगे। बहुत healthy parantha होता है ये। तो इसको सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए सारी चीज़ें हमने अच्छी तरह से मिक्स कर ली हैं। अभी इसमें बाइंडिंग का काम करने के लिए हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे दो चम्मच, जहाँ आप देसी घी डाल लीजिए या बटर डाल लीजिए या फिर ऑयल, कुछ भी आप इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ मैं मेल्टेड बटर डाल रही हूँ, दो चम्मच डाल रही हूँ इसमें मेल्टेड बटर। बटर से बहुत ही टेस्टी जो है इसका parantha बनकर तैयार होता है। तो बस इसको अच्छी तरह से हमने मिक्स करना है जब तक ये बाइंड ना हो जाए। जब हम इसको हाथ में पकड़ें एकदम से ये बाइंड होना चाहिए। कुछ इस तरह से मैं आपको दिखाती हूँ हाथ में पकड़कर, एकदम इसका गोला सा बन जाना चाहिए। ये देखिए ये बाइंड हो रहा है। तो बस ऐसे ही हमने, क्योंकि जब हम इसको खाएंगे या बच्चे खाएंगे तो ये बिखरे ना, इस कारण हमने इसमें बटर डाला है। तो ये फिर से हमने ले लिया एक पेड़ा और पेड़े को हम क्या करेंगे, हाथ से पहले थोड़ा सा दबा लेंगे। इसकी चकली बना ली हमने। अब हम इसमें स्टफिंग डालकर इसको भी हमने वैसे ही आलू के परांठे की तरह साइडों से बंद कर देना है, कुछ इस तरह से। और इसका भी हमने गोल गोल इसको राउंड करके और इसको पहले हाथ से दबाना, फिर इसको बेलन से हमने बेलना है। बस हल्के हाथ से ही बेलना हमने, इसको दबाकर नहीं बेलना। तो इसकी भी थिकनेस हमने उतनी रखी है जितनी हमने पहले वाले परांठे में रखी थी। तो ये बन चुका है, ये देखिए। तो इधर हमने तवा गर्म किया, उस पर हमने घी डालकर अच्छी तरह से पिघला लिया। तो parantha रख देते और इसको भी उल्टाते पुलटाते सेक लेते वैसे ही। तो ये देखिए कितना फूल कर तैयार हुआ, बहुत ही अच्छा parantha ये भी बनकर रेडी हुआ है। ऐसे ही सारे बना लेते हैं और गर्मा गर्म करते हैं सर्व।
गाइस, जिनके बच्चे परांठे वगैरह कम खाते हैं, सब्जियां कम खाते हैं, तो आप ऐसे उनको बना के खिला सकते हो। और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे चैनल को कर देना सब्सक्राइब, वीडियो को कर दो लाइक शेयर। मिलते हैं आपको अगली रेसिपी में।